दोस्तों सेर, चीता, भालू आदी के बारे में तो आप जानते ही होगे कि ये कितने खतरनाग जानवर हैं सेर और चीता के बारे में तो सुनकर हमारे दिमाग में एक डर साप पैदा हो जाता है यहां तक तो बहुत से लोग चुहे और काक्रोच जैसे जानवरों से डर जाते हैं बहुत से ऐसे खतरनाग जानवर हैं जिससे कुछ लोग इससे दूरी बना कर रहना चाहते हैं क्या आपको पता है कि ऐसे खुंखात जानवर को अपने घर में रखना बहुत लोग पसंद करते हैं कुछ लोगों ने तो जानवर पालने की हदें पार करती हैं आपको तो पता होगा बिल्ली, कुट्ता, तोता जैसे जानवर तो लोग पालते ही रहते हैं क्या आपको पता है कि एनाकोंडा बिच्छु जैसे खतरनाग जानवर अपने घर में पाले हुए हैं हम आपको एक ऐसे ही वीडियो दिखाएंगे जिसमें आप बहुत से खतरनाग जानवर को घर में पाले हुए देख सकते हैं तो friends मैं हूदर गेश हाजर हो एक और इंट्रेस्टिंग वीडियो को लेकर तो guys अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि ऐसे इंट्रेस्टिंग फैक्ट हम लेके आते रहते हैं चलिए friends, शुरू करते हैं कीड़ो मकॉडों से तो हर कोई डरता रहता है लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ऐसे कीड़े मकॉडों को पालना पसंद करते हैं इस कीड़े को तो सायद कोई ही पालेगा क्योंकि ये इतना बड़ा और इतना खतरनाक कीड़ा साइद जो लोगों को देखकर ही डर लग जाता है इस कीड़े को साइद कोई पाले इस जानवर का नाम सेंटिपीड है ये एक से दो फिट की लंबाई में बढ़ सकता है और इसका डंक बहुत ही खतरनाक सावित हो सकता है ये छोटे मोटे कीडों से लेकर ये चुहो जैसे जानवरों तक का सिकार कर लेता है लोग इस जानवर को देखकर डरने लगते हैं और इससे दूर भागने की कोशिस करते हैं क्योंकि ये देखने में ही बहुत खतरनाक होता है इसका जो पैर है ये अंगिनत पैर देखकर भी बहुत से इनसान भैभीत हो जाते हैं लेकिन इसके बावजूद कुछ लोग इसे पालना पसंद करते हैं जब बात पालने की जानवर की हो तो सेर को कौन पालेगा ओ भी अपने परिवार में ये बहुत खतरनाक चानवर होता है जिससे काफी लोग भैभीत होते हैं इंसान तो इंसान लेकिन कुछ जानवर होते हैं जो सेर को देखकर भैभीत हो जाते हैं क्योंकि ये इतने खतरनाक होते हैं कि अगर चरासा भी चुई कुई तो ये अपने मालिक को भी मार सकता है जो अपनी आदत के कारण कि करोन पति आदमी है कारों के कलेक्शन के साथ-साथ इनके घर में बहुत से टाइगर चीता सेर और काफी ऐसे खतरनाक जानवर ये पाले हुए हैं और हामित का सवक कारों के साथ-साथ बहुती खतरनाक जनवर पालने के बहुत बड़े सवकीन है लोग जैसे अपने कुटे और बिल्ली के साथ खेलते हुए नजर आते हैं वैसे हामित अपने सेर और चीतों के साथ खेलता हुआ नजर आता है और इस हामित का नाम जुनैद भी है ये अपनी सवक के कारण अपने घर पर एक छोटा सा जूब बना के रखा है जिसमें टाइगर, लाइन, वाइट टाइगर जैसे कई खतरनाग जानवर इनके चिडिया घर में मौजूद है इंस्ताग्राम पर जुनेद नाम की इनकी आईडी है जो की इनके 10 लाग फालोवर हैं और वहाँ पर ये अपनी एक लेटेस्ट इमेज अपने सेर और चीतों के साथ अपलोड किया करते हैं लोग बताते हैं कि जंगली जानवरों से जुनेद को बहुती प्रेम है आजकल तो इस दुनिया में बहुत से कीडों को भी पालने लगते हैं काक्रोच भी पाला जाता है और बहुत से छोटे जनवर भी पाले जाते हैं तो क्या आपको पता है कि बिच्चु भी पाले जाते हैं जो कि फॉरण में बहुत से बिच्छूओं को पाला जाता है जो कि अपने परवार के मेंबर की तरह इन्हें रखा जाता है और इनके भोजन का खयाल भी अच्छी तरीके से रखा जाता है कुछ लोग तो अपनी सोग पूरा करने के लिए काफी हद तक जा सकते हैं लेकिन इस बिच्छू के बारे में तो आपको बताने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि आप इस बिच्छूओं को देख सकते हो आपको तो पता होगा कि हम जैसे मनुस्यों को धारा साही करने के लिए एक बिच्छू का डंखी काफी होता है जो की फॉरेन में बहुत सारे बिच्छियों को पाले जाते हैं जिससे लोगों का डर भी खत्म रहता है और ये इनके भोजन की देखभाल भी किया करते हैं अब हम जो अगला वीडियो दिखाने वाले हैं वो आपके पैरोतली जमीन खसकने वाली है क्योंकि एक ऐसा वीडियो जो बहुत ही खतरनाक है तो इस वीडियो को देखने के पहले आप हमारे अगर इस वीडियो को लाइक ना किया हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करते ह हम बात कर रहे हैं कि एनाकॉंडा की जो बहुत ही खतरनाक होता है अगर वह फ्रिंड्स दो कुंतल की एनाकॉंडा होती है जो एक मनिश्य को आसानी से अपना पेट भरने के लिए उसे खा सकता है। लेकिन हम बात करते हैं एक ऐसी अवरत की जो इनाकोंडा को अपनी घर में पाल के रखे हुई है तो उससे डरने की तो जरूरत ही नहीं है क्योंकि वो एनिमल एक्सपर्ट है और वो बराबर इस इनाकोंडा की देखभाल करती रहती है और एक ऐसा वीडियो यूटूब पे अ रखा हुआ था तो इस वीडियो में आप देख सकते हो कि इस इनाकोंडा को वो घुमाने के लिए बाहर ले जाती है और उसके बाद अपने घर में ले आती है और इसके भोजन का देखभाल वो बहुत अच्छी तरीके से करती रहती है क्योंकि इनाकोंडा को पता होता है कि अगर उसे भूँक लगी तो वो अपने मालिक पर जरूर हमला कर देगा अगर फ्रेंड्स आपको इस वीडियो का सेकेंड पार्ट चाहिए तो फ्रेंड्स आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं हम सेकेंड पार्ट जरूर लेके आएंगे तो फ्रेंड्स मैं हूं त ट्रॉपिक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों जय हिंद।